अस्सलाम वालेकुम this is ODA Foxtrot from Defence Outpost. तो आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर है Pakistan और Bangladesh से रिलेटेड, जिसमें रिसेंटली Pakistan ने एक बहुत ही बड़ा और इम्पोर्टेंट शिपमेंट पहली दफ़ा डायरेक्टली Bangladesh को डिलीवर किया है। और ये बेसिकली 1971 के बाद पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि एक शिपमेंट जो है वो Pakistan के किसी पोर्ट से डायरेक्टली Bangladesh के किसी पोर्ट के ऊपर गया। और इसमें यह भी कहा जा रहा है कि इसमें डिफरेंट किस्म का मिलिट्री इक्विपमेंट था जो कि Bangladesh ने Pakistan से ऑर्डर किया था, वो उनको इस शिपमेंट के ज़रिए डिलीवर किया गया। इसी के ऊपर आज हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो आप लोगों ने मेक श्योर करना है कि इसको आप एंड तक देखें। बाकी अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please make sure to like this video and do subscribe to the channel. और आगे आइडियाज़ आने वाला है तो उससे रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टफ जो है हमारे पास आने वाला है, तो मेक श्योर करें आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं वो आपको मिल सके। तो आपको याद होगा कि कुछ ही महीने पहले Bangladesh में जो डायनामिक्स है वो किस तरह से चेंज हुए थे, कैसे वो जो कंट्री है वो एक एंटी Pakistan नैरेटिव से हटकर जो है वो एक प्रो Pakistan कंट्री बन गई है। तो अब क्योंकि Bangladesh जो है वो Pakistan के साथ अपने ताल्लुकात को बहुत ज़्यादा बेहतर करना चाहता है और इसी सारे सिलसिले में Bangladesh की जो आर्म्ड फोर्सेज है और उनकी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, उन्होंने Pakistan की ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज को एक बहुत बड़ा आर्टिलरी शेल्स का ऑर्डर दिया था कुछ ही महीने पहले, जिसके अंदर तकरीबन चालीस हज़ार के करीब आर्टिलरी शेल्स मौजूद थे एक सौ पचपन मिलीमीटर के। साथ में कुछ और इक्विपमेंट भी शामिल था, जिसमें बहुत सारी रिपोर्ट्स ये कह रही हैं कि Bangladesh ने Pakistan से एक रॉकेट आर्टिलरी सिस्टम को भी ऑर्डर किया है। जैसे ही इस खबर को सुना, कई लोगों का ख्याल था कि ये Fatah वन या Fatah टू रॉकेट सिस्टम हो सकता है जो कि Bangladesh हमसे एक्वायर करना चाह रहा है, या फिर अभी जो रिसेंट शिपमेंट Pakistan की तरफ से डिलीवर हुआ है, यहाँ पे भी सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर कुछ लोग कह रहे थे कि ये Fatah टू या Fatah वन के लॉन्चेज और उसका इक्विपमेंट हो सकता है जो कि Bangladesh को डिलीवर किया गया है। तो मैं बताता चलूँ, ऐसी अभी तक कोई ऑफिशियल रिपोर्ट्स नहीं है कि हमने Bangladesh को Fatah टू या Fatah वन सिस्टम डिलीवर किया है या Bangladesh ने इस सिस्टम के अंदर इंटरेस्ट शोकेस किया है। लेकिन ये है कि फ्यूचर में इस चीज़ से रिलेटेड अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि कुछ ही दिन बाद Pakistan के अंदर आइडियाज़ 2024 मुनक्किद होने वाला है, जहां पर Pakistan ऑफिशियली अपने वेपन सिस्टम्स को एक्सपोर्ट के लिए पेश करेगा और जिसमें नोटेबली हमारा जो Fatah टू और Fatah वन सिस्टम है वो भी इंक्लूड होगा। आइडियाज़ 2024 के अंदर बांग्लादेशी डेलीगेशन का एक स्पेशल विजिट है, तो उस दौरान हमें कुछ इस तरह का देखने को मिल सकता है कि Bangladesh Fatah टू या Fatah वन के अंदर इंटरेस्ट शोकेस कर दे और हम उनको डिलीवर करना स्टार्ट कर दे। लेकिन अभी तक इसके बारे में कोई रिपोर्ट शामिल नहीं है ऑफिशियली। बाकी जो 20% यहाँ पर बेनिफिट ऑफ the doubt हमें देना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग जो है वो Pakistan में रहते हैं और Pakistan में जनरली ऐसी चीज़ों का पब्लिकली कोई जिक्र नहीं होता, चाहे बैकग्राउंड के अंदर ये चीज़ बेशक Bangladesh को डिलीवर भी की जा चुकी हो, उसके बारे में हम लोग कुछ नहीं कह सकते। कीपिंग इन व्यू के Bangladesh की जिस तरह से एक अर्जेंट रिक्वायरमेंट है, क्योंकि उनकी नई नई हॉस्टिलिटीज़ क्रिएट हुई हैं इंडिया के साथ, उनकी एक प्रिंसिपल ज़रूरत है कि वो अपनी मिलिट्री को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करें। और Pakistan के साथ रिलेशंस को बढ़ाने का एक मेन ये भी पॉइंट है कि एक तो हमारी Bangladesh के साथ एक बहुत ज़्यादा हिस्ट्री है, वो भी इस चीज़ को समझते हैं। दूसरा, हमारी जो डिफेंस इंडस्ट्री है या फिर मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है वो काफ़ी ज़्यादा वेल एस्टेब्लिश्ड है और Bangladesh इस चीज़ को समझता है और वो इस चीज़ से बेनिफिट उठाना चाह रहे हैं, जिसके बदले में वो हमारे साथ तमाम लेवल्स पर स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन की हामी भर सकते हैं और हमें बिल्कुल ऐसा करना चाहिए, बिल्कुल उनकी क्रूशल पॉइंट के ऊपर हेल्प करनी चाहिए ताकि एक तो हमारी जो एक हिस्ट्री रही है साथ में वो प्रिजर्व हो सके और साथ में Bangladesh को हम लोग इतना स्ट्रॉन्ग बना दें कि वो अपना सेल्फ डिफेंस अच्छे तरीके से कर सके। अभी के लिए ये जो शिपमेंट Pakistan की तरफ से Bangladesh को भेजा गया है, इसमें मोस्ट प्रोबेबली उनके आर्टिलरी शेल्स शामिल हैं जो कि उन्होंने हमसे ऑर्डर किए थे। उनका पहला बैच जो है वो Pakistan ने डिलीवर किया है मोस्ट प्रोबेबली, और आने वाले टाइम में इसके और भी बैचेस डिलीवर किए जाएंगे। बाकी एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करता चलूँ तो आप लोग कमेंट्स में बहुत ज़्यादा पूछते हैं कि Fateh 2 का और Pinaka, Indian Pinaka rocket system का कंपैरिजन करें। तो यहाँ पर यार एक इसके अंदर प्रिंसिपल मसला है कि Fateh 2 और Pinaka का कंपैरिजन बनता नहीं है। Pinaka जो है वो एक 90 किलोमीटर्स वाला मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम है, लेकिन Fateh 2 की जो रेंज है वो उससे 3 टाइम्स ज़्यादा है। और लॉन्ग रेंजेस को अचीव करने के लिए Fateh 2 में जो सारा एसोसिएटिंग इक्विपमेंट है वो भी Pinaka से ज़्यादा एडवांस दिया गया है, क्योंकि उसने लॉन्गर रेंजेस पर टारगेट को हिट करना है। तो इसी वजह से जनरली कंपैरिजन इन दोनों रॉकेट सिस्टम के दरमियान बनता नहीं है। Fateh 2 या इवन Fateh 1 भी जो है वो बहुत ज़्यादा एडवांस रॉकेट सिस्टम है और उसकी कैपेबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ हैं Pinaka rocket system से। तो I hope आप लोगों को वीडियो सारी समझ में आ गई होगी। अगर इससे रिलेटेड कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट्स में ज़रूर पूछें। बाकी अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़, Pakistan जिंदाबाद।